नमस्कार, मैं सुकृति रॉय आप सभी का Boldsky में स्वागत करती हूँ। दूध हमारे भोजन का एक ज़रूरी हिस्सा माना जाता है। प्राचीन समय से ही लोग नियमित दूध का सेवन करते आ रहे हैं। दूध में उच्च मात्रा में कैल्शियम होता है जो हड्डियों और दांतों को मजबूत रखने में सहायक होता है। दूध मांसपेशियों को बढ़ाने, मांसपेशियों को मजबूत करने और मसल्स कोशिकाओं की मरम्मत के लिए बहुत फायदेमंद होता है। कई फायदों से युक्त होने के कारण भारत के हर घर में भोजन में दूध शामिल करने का चलन है। वैसे तो कच्चे दूध में अधिक मात्रा में पोषक तत्व पाए जाते हैं, लेकिन इसमें कुछ हानिकारक बैक्टीरिया भी मौजूद होते हैं जो गंभीर बीमारियां पैदा कर सकते हैं। इसलिए कच्चे दूध को गर्म करने या उबालने के बाद ही इसका सेवन करना बेहतर होगा। आपको बता दें कि मौजूदा समय में डिब्बा बंद और पाश्चरीकृत दूध का उपयोग अधिक किया जाता है। दूध के पाश्चरीकरण के कारण ही कुछ अवधि तक ये खराब नहीं होते और इससे दूध में मौजूद कई हानिकारक बैक्टीरियाज मर जाते हैं, लेकिन ये पूरी तरह से नहीं मर पाते। इसलिए डिब्बा बंद दूध को गर्म किए बिना ही इसका सेवन करने से कई बीमारियां उत्पन्न हो सकती हैं। दूध से बैक्टीरिया को खत्म करने के लिए इन्हें उबालना जरूरी है, लेकिन डिब्बा बंद दूध को उबालने से पहले कई खास बातों का ध्यान रखें। बार बार दूध को उबालने से बचें, क्योंकि अधिक और बार बार दूध उबालने से इसमें मौजूद पोषक तत्व नष्ट हो सकते हैं। इससे उबालते हुए बीच बीच में इसे चलाते रहें। कम आंच में ही दूध उबालना सही है और उबलकर ठंडा होने के बाद इसे ज्यादा देर तक बाहर न रखें। ठंडा होने के बाद इसे तुरंत ही फ्रिज में रखें। दूध को माइक्रोवेव में गर्म करने के बजाय आग में उबालना फायदेमंद होगा। ऐसे ही कुछ खास उपायों की मदद से आप भी डिब्बा बंद दूध को उबालने के बाद उनके पोषक तत्वों को बचा पाएंगे और इसका सेवन कर स्वस्थ जीवन बिता पाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ।